राजिंद्र गुड़ा के मंत्रीपत से बर्खासगी के मामले में सियासत गर्मा चुकी है एक तरफ बीजेपी गुड़ा के बयानी बहाने कॉंग्रेस को गेड़ने में लगी है वही दूसरे तरफ बीजेपी यहां बीजेपी पर कॉंग्रेस हमला वर हो गई है PCC Chief गोविन सिंग रुटासरा ने बड़ा बयान दिया और नेता प्रतिपक्ष राजेंद राठोर को साजिश करता तक बता दिया रुटासरा ने कहा कि राजेंद राठोर BJP के किलाफ यहां तक की वसंद्रारा राजे और BJP प्रदेश अध्यक CP जोशिर के किलाफ भी साजिश रशतने हैं प्रदेश प्रभारी सुगजंदर सिंग्रंदावा ने कहा कि पहले बी 2-4 बार ऐसी बाते हो चुकी थी राजंदर गुड़ा को हिदायत दी गई थी उसके बाद भी एक बार से ज़्यादा मामलों में ऐसा हो चुका था उन्होंने कहा कि अनुशासन हिंता बरदाश्ट नहीं होगी हमरे आदमी से आपने क्या सांट कांट की कि आपको क्या पता चला कि राजंदर गुड़ा इस वक्त ये बोलेगा और मुझे इस दाराओं का बखान करते विए ये बात कहने पड़ेगी ये जांच का विसा है अभी प्रबारी जी कहके गए है ये राजंदर राठोड साजिस करने का सातिर व्यक्ति है मुझे पता चला है कि राजंदर राठोड ने हमारे किसी नेता को समय आने पे खुलासा करेंगे सुवे नो बजे फोन करके कहा कि आज हम कुछ दमाका बढ़ा करने वाले हैं इससे लगता है कि ये साजिस करने वाली पार्टी है और इसने साजिस करके इस तरीके का खेल करवाया है हमारे के मंत्री जी उन्होंने उठकर कहा कि मनिपूर को छोड़िए राजस्तान की बात करिए जैसे उनकी भाषा थी और साथ ही साथ नेता जो अपोजेशन के प्रतिपक्ष के नेता हैं उनका उसी टाइम रियक्शन आना और विद उनके उपर के कौन सी धारा में ये लागू होता है और साथ कहना के कैबिनेट में जो उन्होंने सबसे बड़ी बात की कैबिनेट का मंत्री राज्या मंत्री खड़ा उकर स्टेट में देता है इसका मतलब कि वो बिल्कुल स्टेट के दौबट के साथ नहीं है जो पार्टी में इन डिसिप्लन करेगा बहुत देख लिए बहुत इन डिसिप्लन देख लिए अलेक्शन नजदीक है हमारा मकाबला एक ऐसी पार्टी के साथ है जो डिसिप्लन की बात करती है बीजेपी तो कॉंगर्स में उससे ज़दा डिसिप्लन है अगर चीमनिस्टर नहीं सुनते आप उनके पास जाएए नहीं सुनते आप मेरे पास आएए मेरे साथ बात करिए बैंक करूंगा और जो बात करने मैं आप करूंगा तो उन्होंने मेरे ख्लों को गवारानी लगा और उसके बाद हमने जो पार्टी के जा स्टेट के जो कंट्री के बारे में कई पूरा कंट्री पूरा देश मनीपौर कोई गटनाओं कोई नकीदी कर रहा है हमारा एक मंत्रूट कर रहे हैं उसको शोड़िए यह चोटी बात न झामनों को पर एक्षिंका